नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के बेरोजगार युवाओं का ट्विटर वार, सरकार पर साधा निशाना। Jharkhand के बेरोजगार युवाओं ने ट्विटर अभियान चलाया, जिसमें पाँच लाख से अधिक ट्वीट किए गए। हैशटैग के साथ जेएसएससी परीक्षा में पाँच वर्ष की छूट पर तीन लाख से अधिक ट्वीट किए गए। यह अभी जारी है। युवाओं का कहना था कि Hemant सरकार के तीन वर्ष होने को हैं और सरकार रोजगार के नाम पर सिर्फ घोषणा और आश्वासन ही दे रही है। सरकार तीन वर्ष में न एक ठोस स्थानीय नीति, न ही नियोजन नीति बना पाई है। इसकी वजह से लाखों पद रिक्त पड़े हैं। Jharkhand के युवाओं का भविष्य अधर में है। बिना अवसर मिले ही लाखों युवाओं की उम्र खत्म हो गई। युवाओं ने मजबूरी में आंदोलन की राह पकड़ी है। इस ट्विटर अभियान में Jharkhand यूथ एसोसिएशन के साथ कई संस्थाएं जुड़ी हुई है। एसोसिएशन के राजेश ओझा ने कहा है कि सरकार Jharkhand के छात्रों के हित में नीति बनाए और पाँच साल उम्र छूट देते हुए सभी रिक्त पद को शीघ्र भरे। ट्विटर अभियान में सभी रिक्त पदों पर शीघ्र बहाली, जेपीएससी जेएसएससी परीक्षा में पाँच वर्ष उम्र छूट, खतियान आधारित स्थानीय नीति, पंचायत सचिव की नियुक्ति की मांग की गई है। कोरोना केस मामले में Ranchi में अब भी सबसे ज़्यादा केस। Jharkhand में कोरोना के आंकड़े में कमी है, लेकिन एकदम से खत्म नहीं हुए हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक राज्य के चौदह जिलों में कोरोना के एक भी मरीज नहीं है, जबकि राजधानी Ranchi ऐसा जिला है जहां सर्वाधिक एक्टिव केस अब भी हैं। यहां कोरोना के मरीजों की संख्या बारह है। राज्य में चार जिले ऐसे हैं जहां एक एक एक्टिव केस हैं। स्वास्थ्य विभाग लोगों को इससे बचाव की सलाह दे रहा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आंकड़े को देखते हुए अब Jharkhand में मरीजों की संख्या काफ़ी कम हो गई है। इसमें अचानक से गिरावट आई है। राज्य में चौदह जिले ऐसे हैं जहां कोरोना का एक भी मरीज नहीं है। Jharkhand के उनचास निकायों में चुनाव की घोषणा जल्द। Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग ने Jharkhand में नगर निकाय चुनाव की तैयारी पूरी कर ली है। जिलों में मतदान सूची का प्रकाशित कर आपत्तियां आमंत्रित की गई हैं। वार्डों का परिसीमन कार्य हो गया है और मतदान केंद्रों का भी गठन किया जा चुका है। आरक्षण रोस्टर को गजट में प्रकाशित करने का काम अंतिम चरण में है। एक दो दिनों में सभी उनचास निकायों में रोस्टर का गजट प्रकाशित कर दिया जाएगा। मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन की तिथि उनतीस नवंबर निर्धारित की गई है। उसके बाद कभी भी राज्य में नगर निकाय चुनाव की घोषणा हो सकती है। बता दें, राज्य के सभी उनचास नगर निकायों में चुनाव कराने का फैसला किया गया है। बीते अढ़ाई वर्षों से लंबित धनबाद और देवघर नगर निगम समेत चौदह निकायों में चुनाव होगा। सुप्रीम कोर्ट ने cm Hemant को दी राहत। सीएम Hemant सोरेन का सेल कंपनियों के संबंधित मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने सीएम को राहत दी है। आज हुई सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने सीएम Hemant सोरेन और सरकार की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करने की बात कही है।
साथ ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ Jharkhand हाईकोर्ट में दायर पीएलआई को सुनवाई योग्य नहीं बताया है। बताते चले कि Jharkhand हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ Jharkhand सरकार और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, जहां सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बड़ी राहत मिली है। तीन आदिवासी रचनाकार को मिला प्रथम जयपाल जूलियस हन्ना साहित्य पुरस्कार। प्रथम जयपाल जूलियस हन्ना साहित्य पुरस्कार तीन आदिवासी साहित्यकारों को दिया गया। इनमें अरुणाचल प्रदेश के तागसा आदिवासी रेमोन लोगकू, महाराष्ट्र के भील आदिवासी सुनील गायकवाड़ और धरती के अनाम योद्धा के लिए दिल्ली की उरांव आदिवासी कवित्री उज्ज्वला ज्योति तिग्गा शामिल हैं। पुरस्कार समारोह सह बहुभाषाई आदिवासी देशज काव्य पाठ का आयोजन रविवार को प्रेस क्लब सभागार में किया गया। यह आयोजन यूके स्थित AHRC research network London, Tata steel foundation और प्यारा क्रिकेटा फाउंडेशन के सहयोग से झारखंडी भाषा साहित्य संस्कृति अखाड़ा ने किया है। केनरा बैंक Ranchi से कई बैंकों को भेजी गई रकम में जाली नोट। केनरा बैंक Ranchi की तिजोरी से कई जिलों के बैंकों को भेजी गई रकम में से 100 और 500 रुपए के जाली नोट मिले हैं। आरबीआई की पटना शाखा की प्रारंभिक जांच में इसका खुलासा हुआ है। मामले की गंभीरता को देखते हुए आरबीआई की प्रबंधक शोभावती देवी ने Ranchi पुलिस को पत्र लिखकर मामले में प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान करने का अनुरोध किया। आरबीआई की प्रारंभिक जांच में पता चला है कि केनरा बैंक Ranchi की तिजोरी से सितंबर 2022 में विभिन्न जिलों के बैंकों को पैसे भेजे गए थे। इनमें से एसबीआई गोड्डा शाखा के पैसे की तिजोरी से सौ रुपये के दो note, bank of India Lohardaga शाखा की मुद्रा तिजोरी से सौ रुपये के दो व पाँच सौ रुपये का एक नोट और central bank of India Jamshedpur शाखा की मुद्रा तिजोरी से सौ रुपये का एक जाली नोट मिला है। आरबीआई के मुताबिक जो जाली नोट मिले हैं उनकी क्रम संख्या को एनसीआरबी पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। Jharkhand में अढ़ाई साल में प्रताड़ना के 2431 केस दर्ज। Jharkhand में वर्ष 2020 से अगस्त 2022 तक महिला अपराध से जुड़ी निन्यानवे सौ से ज़्यादा मामले थानों में दर्ज किए गए हैं। इनमें सबसे ज़्यादा चौबीस सौ इकतीस मामले प्रताड़ना के हैं। लेकिन पिछले आठ माह के आंकड़ों को देखें तो इस दौरान महिला अत्याचार से जुड़े सिर्फ 16 मामलों में से 21 लोगों को सजा मिली है। इन मामलों में एक को आजीवन कारावास, वहीं तीन को 10 साल, वहीं एक को सात साल, सात को तीन साल और नौ लोगों को दो दो साल की सजा मिली है। महिला प्रताड़ना के सबसे ज़्यादा तीन सौ चौंतीस मामले Ranchi में दर्ज हुए। इसके बाद जमशेदपुर में दो सौ उनतीस और बोकारो में दो सौ पंद्रह मामले सामने आए हैं।
बोकारो में अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म का आगाज। बोकारो के ललपनिया स्थित लुगुबुरु में बाईसवां अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन का आज से आगाज हो चुका है। राज्य भर के संतालियों के साथ साथ देश के अन्य हिस्सों ने भी संतालियों का आना शुरू हो चुका है। यहाँ देश के अन्य हिस्सों की बात करें तो अंडमान निकोबार, मिजोरम और त्रिपुरा जैसे राज्यों में रहने वाले संताली आ रहे हैं। इतना ही नहीं, इस अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन में देश के बाहर के भी संतालियों का जुटान हो रहा है। इसमें इंग्लैंड से भी संतालियों का आना शुरू हो गया है। सरकारी स्कूल के शिक्षकों को दिया जा रहा प्रशिक्षण। Ranchi जिले के पाँच उत्कृष्ट व उनतीस आदर्श सरकारी विद्यालयों में बच्चों को निजी स्कूल की तर्ज पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके लिए राज्य के आदर्श विद्यालय कार्यक्रम में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा पर जोर दिया जा रहा है। सरकार ने इन स्कूलों के शिक्षकों को चेंज मेकर के रूप में प्रस्तुत करने की दिशा में कदम बढ़ाया है। इसके लिए राज्य के अस्सी मॉडल स्कूलों में से Ranchi के पाँच उत्कृष्ट विद्यालयों में पढ़ाने वाले प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों को अजीम प्रेमजी फाउंडेशन भी प्रशिक्षण दे रहा है। Ranchi के 10 लाख लोगों को अगले तीन दिनों तक नहीं मिलेगा पानी। नामकुम के पुरानी लोवाडीह के समीप टाउन लाइन की पानी पाइपलाइन फटने से लाखों लीटर पानी रविवार को सड़क पर बह गया। पाइपलाइन फटने के कारण Ranchi शहर की 10 लाख आबादी को अगले तीन दिनों तक पानी नहीं मिल सकेगी। पाइपलाइन में बड़ी लीकेज है, जिसे मरम्मत करने में तीन दिनों का समय लगेगा। वहीं पाइपलाइन फटने से सड़क के चारों ओर पानी भर गया। बूटी जलागार के कार्यपालक अभियंता राधेश्याम रवि ने बताया है कि केबल कंपनी द्वारा पाइपलाइन बिछाने के दौरान पोपलेन से बोरिंग करने पर डाउन लाइन फट गई है। टाउन लाइन के पाइपलाइन को दुरुस्त करने में तीन दिनों का समय लगेगा। पाइपलाइन कंपनियों द्वारा सीधी बोरिंग के कारण पानी पाइपलाइन फट गई है, जिससे बड़े लीकेज हुए हैं। मुख्यमंत्री ने जमशेदपुर में तेईस सौ इकतालीस करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन किए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को जमशेदपुर पहुँचे। वे करीब तेईस सौ इकतालीस करोड़ की दो सौ तीस योजनाओं का ऑनलाइन शिलान्यास व उद्घाटन aapki Yojana aapki Sarkar aapke dwar कार्यक्रम के तहत किया गया। एयरपोर्ट से सीधे बिष्टुपुर स्थित गोपाल मैदान पहुँचे। यहाँ पर उनका स्वागत ढोल नगाड़े व पारंपरिक नृत्य व रीति रिवाज के साथ हुआ। वह यहाँ से चार सौ छियानवे करोड़ की लागत से बनने वाली मानगो से साकची फ्लाईओवर और लगभग तीन सौ संतानवे करोड़ की लागत से बनने वाले 500 बेड के साकची स्थित एमजीएम अस्पताल के नए भवन का ऑनलाइन शिलान्यास भी किया। टाटा नगर स्टेशन से विदेशी नस्ल के 28 सांप जब्त, कीमत 100 करोड़ के पार। टाटा नगर आरपीएफ की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर बारह आठ सौ पचहत्तर नीलांचल एक्सप्रेस के जनरल डिब्बे से पुणे निवासी महिला तस्कर देवी चंद्रा बावन वर्षीय को पकड़ा है। उनके पास से विदेशी नस्ल के 28 सांप, 12 गिरगिट, 300 मकड़ी और 8 सींग वाले कीड़े जब्त किए गए।
बता दें, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इनकी कीमत करोड़ों रुपए बताई जा रही है। महिला तस्कर नागालैंड के दीमापुर से जब्त माल लेकर निकली थी और उसे नीलांचल एक्सप्रेस से नई दिल्ली पहुंचना था, जहां उन्हें तस्करों को ये डिलीवरी देनी थी। टाटा नगर आरपीएफ के निरीक्षक संजय कुमार तिवारी ने बताया है कि शाम सात बजकर बाईस मिनट पर प्लेटफॉर्म संख्या तीन पर जैसे ही नीलांचल एक्सप्रेस टाटा नगर पहुंची, आरपीएफ उड़नदस्ता की टीम ने जनरल डिब्बे की सघन तलाशी ली और महिला सांप तस्कर को धर दबोचा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.